तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar के अगले टॉपिक को पढ़ने वाले हैं जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यहाँ से आप लोगों के एग्ज़ाम में हर साल चार पांच क्वेश्चन उठाया जाता है, इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए अंत तक वीडियो को देखिएगा और हर एक एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा, बिना स्किप किए आप लोग को हर एक एक पॉइंट को समझना है। और अभी के अभी आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दे। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरे रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। So without any delay let's go to start. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं कि इस्म की बनावट के लिहाज से कितनी किस्में होती हैं और हर एक किस्म को एकदम डीपली समझेंगे। जैसा कि इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा भी चुकी हूँ कि इस्म को मानी के लिहाज से दो भागों में बांटा गया है, यानी कि इस्म की मानी के लिहाज से दो किस्में होती हैं, दो टाइप होता है, पहला इस्म ज़ात और दूसरा इस्म सिफ़त। इस्म ज़ात किसे कहते हैं ये भी, और इस्म सिफ़त किसे कहते हैं ये भी मैं आप लोग को इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। वो चीज़ जिसका वजूद इस दुनिया में हो उसका कोई ना कोई नाम होगा, उस नाम को कहते हैं इस्म ज़ात। यानी कि उस तरह के नाम, उस तरह के सामान, उस तरह के चीज़ों को जिसका वजूद हकीकत में इस दुनिया में वो मौजूद हो उसको कहते हैं इस्म ज़ात। जैसे कि मार्कर, मार्कर हकीकत में है, इस मार्कर का वजूद इस दुनिया में है, आप लोग देख सकते हैं मार्कर को, टीवी देख सकते हैं, मोबाइल देख सकते हैं, घर देख सकते हैं, जिसका वजूद इस दुनिया में हो उस चीज़ के नाम को कहते हैं इस्म ज़ात। और इस्म सिफ़त बताई थी कि वो नाम, वो इस्म जो किसी दूसरे चीज़ या फिर शख्स की विशेषता को बताए, क्वालिटी बताए, अच्छी या बुरी हालत को बताए। जैसे कि नेक आदमी, काली भैंस, ठीक है, और गोरी गाय, <laughs> ठीक है। तो काली भैंस, भैंस की क्वालिटी बताया जा रहा है कौन से इस्म से, कौन से नाम से, तो काली भैंस कैसी है, तो काली, तो काली क्या हो जाएगा इसमें सिफत, मतलब जो नाम विशेषता को बताए, अच्छी या फिर बुरी हालत को बताए, ठीक है। तो यहाँ पर एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, जैसे कि मैं एक लफ्ज़ लिखी नेक, नेक आदमी में अगर मैं बोलूँ नेक आदमी, तो अगर इसमें पूछूं कि बताइए इसमें इसमें सिफत कौन है, नेक आदमी में इसमें सिफत कौन है, तो आप लोग बता देंगे कि नेक है, क्योंकि आदमी की विशेषता नेक बता रहा है, यानी कि आदमी की क्वालिटी नेक ये शब्द है, ये जो इसमें ये बता रहा है, तो नेक क्या हो जाएगा इसमें सिफत। बहुत बढ़िया, आप लोग बोल दिए इसमें सिफत, कोई बात नहीं है, इसको बोल दीजिए इसमें सिफत। नेक क्या हो गया इसमें सिफत। लेकिन आदमी, जिस आदमी की विशेषता बताई जा रही है ना, इस आदमी को कहा जाएगा क्या, मौसूफ। याद रखिएगा, जिस व्यक्ति या फिर जिस चीज़ की विशेषता बताई जाए उसको कहा जाता है मौसूफ। और यहाँ से आप लोग के एग्जाम में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, कोई भी एक वर्ड उठा कर देगा काली भैंस, काली भैंस में मौसूफ कौन है, ऑप्शन ए में दिया रहेगा काली, बी में दिया रहेगा भैंस, सी में दिया रहेगा कुछ भी, मतलब दोनों में से कोई नहीं, और डी में दे देगा सभी, ठीक है। तो आप लोगों को बताना होगा काली भैंस में बताइए मौसूफ कौन है, काली भैंस में काली तो हो जाएगा सिफत, जो कि भैंस की क्वालिटी बता रहा है, और भैंस हो जाएगा यानी कि भैंस की क्वालिटी बताया जा रहा है। किसकी क्वालिटी बताया जा रहा है? तो भैंस की, भैंस की विशेषता बताया जा रहा है, भैंस हो जाएगा मौसूफ। उसी तरह काली टोपी, काली हो जाएगा क्या? सिफत, यानी कि इसमें सिफत यानी कि एडजेक्टिव, इंग्लिश में कहते हैं एडजेक्टिव, और जो टोपी है वो हो जाएगा मौसूफ। टोपी की विशेषता बताई जा रही है तो टोपी हो जाएगा मौसूफ। मतलब जिसकी विशेषता बताई जाए उसको कहते हैं मौसूफ, और जिस लफ्ज़ के ज़रिए बताई जाए उस लफ्ज़ को कहते हैं हम लोग सिफत। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कि इस्म की बनावट के लिहाज से कितनी किस्में होती है। इसको मैं मिटा देती हूँ। इस्म की बनावट के लिहाज से तीन किस्में होती है, याद रखिएगा। मानी के एतबार से यानी कि मानी के लिहाज से तो दो, लेकिन बनावट के लिहाज से इस्म की तीन किस्में होती है। पहला है ismejamid, दूसरा है ismemasdar और तीसरा है ismemushtaq. याद रखिएगा, इस्म की बनावट के लिहाज से तीन किस्में, तीन टाइप होती हैं, ismejamid, ismemasdar और ismemushtaq. समझिए कि अब ये तीनों है क्या। जामिद वह इस्म है जो ना किसी इस्म से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा इस्म बने, वह इस्म है। यहाँ पर है लिखा जाना चाहिए, वह इस्म है, ठीक है। वह इस्म है जो ना किसी इस्म से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा इस्म बने। इसका मतलब क्या? ismejamid उस इस्म, उस नाम को कहते हैं जो ना तो किसी दूसरे इस्म, किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा लफ्ज़ बने। जैसे कि दरख्त, दरख्त अपने आप में एक लफ्ज़ है, मतलब एक अपने आप में एक नया लफ्ज़ है। दरख्त ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बना है और ना ही इसे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। तो दरख्त क्या हो गया? ismejamid हो गया। घड़ी, दीवार, जो अपने आप में एक लफ्ज़ है, ठीक है। मार्कर हो गया या फिर आप बोल सकते हैं मोबाइल हो गया, जो अपने आप में एक लफ्ज़ है जो ना किसी दूसरे लफ्ज़ से बना है और ना ही उसे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। तो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं ismejamid. Ismemasdar उसे कहते हैं, उस इस्म को कहते हैं जो खुद किसी इस्म से ना बना हो लेकिन उससे बहुत सारे इस्म और फ़ेल बने। मतलब उस तरह के लफ्ज़, उस तरह के नाम जो किसी दूसरे इस्म, किसी दूसरे लफ्ज़ से ना बने हो लेकिन उससे ढेर सारे इस्म और ढेर सारे फ़ेल यानी कि क्रिया बन जाए। जैसे कि लिखना, लिखना से आप बना सकते हैं, लिखना किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं ना बना है, लिखना अपने आप में एक लफ्ज़ है, ये किसी दूसरे लफ्ज़ से, किसी दूसरे इस्म से नहीं बना है, लेकिन लिखना से ढेर सारे लफ्ज़ बन सकते हैं। जैसे कि लिखना से लिखने वाला, लिखने वाली, लिखती है, लिखता है, लिखेगा। तो लिखना से ढेर सारे लफ्ज़ बन जा रहे हैं और ढेर सारे फ़ेल यानी कि क्रिया बन जा रहे हैं। तो लिखना, इस लफ्ज़ को क्या बोलेंगे, इस इस्म को भी क्या बोलेंगे, ismemasdar कहेंगे, ठीक है। यहाँ तक I hope समझ में आ गया होगा कि मसदर किसे कहते हैं। और अक्सर मसदर के लास्ट में ना देखा जाता है, जैसे कि लिखना, दौड़ना, पढ़ना, हंसना, कूदना, तो लास्ट में क्या है, ना ना ना। तो मसदर के लास्ट में ना अक्सर देखा जाता है। पहचानने का ये ट्रिक आप बोल सकते हैं कि लास्ट में देखिए ना है तो उसको मसदर बोल दीजिए।
जिस भी लफ्ज़ के लास्ट में अगर आप लोग ना देखेंगे उसको मसदर तुरंत मतलब टिक कर देना है। अगर क्वेश्चन पूछे कि दर्ज ज़ैल में ism e masdar कौन है, जिस लफ्ज़ के लास्ट में ना दिखाई देगा टिक कर दीजिएगा, क्योंकि खेलना, हंसना, कूदना, दौड़ना, पढ़ना, सोना, लास्ट में क्या आ रहा है ना ना ना, तो इस तरह के लफ्ज़ मसदर कहलाएंगे। लेकिन कुछ ऐसे भी लफ्ज़ होते हैं जिनके लास्ट में ना होता है लेकिन वो ism e masdar नहीं कहलाते हैं, जैसे कि नाना। नाना के लास्ट में भी तो ना है, तो क्या इसको आप मसदर कहेंगे? नहीं, नाना तो ismejamid हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ismejamid हो जाएगा, क्योंकि नाना अपने आप में एक लफ्ज़ है। नाना ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हुआ है और ना ही इससे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। नाना ismejamid है, भले इसके लास्ट में ना है लेकिन ये ismejamid कहलाएगा। ठीक है, तो इस तरह के कुछ अप-, अपवाद होते हैं। केमिस्ट्री में आप लोग अपवाद पढ़े होंगे ना, तो कुछ अप-, अपवाद भी होते हैं। ठीक है, अब तीसरा देखिए, ism e mushtaq किसे कहते हैं? वह इस्म जो खुद मसदर से बने बना हो, मतलब वह इस्म, वह नाम जो खुद तो मसदर से बना हो, यानी कि मसदर से बना हो लेकिन उससे कोई दूसरा लफ्ज़ ना बन सके। जैसे कि लिखने वाला, ये जो लिखने वाला ये लफ्ज़ है ना, ये इस्म, ये लिखना से बना है, यानी कि मसदर से बना है लिखने वाला। लेकिन अब चाहे आप कि लिखने वाला के आगे भी हम कुछ और लफ्ज़ बना दें तो क्या लिखने वाला से अब कुछ और बन सकता है? नहीं बन सकता है। लिखना से भले लिखने वाला बन गया है, अब लिखना, लिखने वाला के आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं। तो इस तरह के लफ्ज़ को क्या बोलेंगे? ism e mushtaq, जो कि इस, जो कि ये ism e mushtaq उस तरह के इस्म है, उस तरह के नाम है जो मसदर से बनते हैं लेकिन इसके आगे अब कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं बन सकता हो। जैसे कि दौड़ना से दौड़ने वाला बन गया, अब दौड़ने वाला से सोचेंगे आप कि इसके और आगे कुछ दूसरा लफ्ज़ बना दे तो नहीं बन सकता है। दौड़ने वाला ये दौड़ना मसदर से बना है लेकिन इससे के आगे अब कुछ नहीं बना सकते, कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं बना सकते, इसलिए दौड़ने वाला क्या हो गया, ism e mushtaq हो गया। उसी तरह है पढ़ने वाला, हंसने वाला, लिखने वाला, ये सभी हो जाएगा क्या, मुश्तक, जो कि मसदर से बनता है। लिखना से लिखने वाला बना तो लिखने वाले को क्या बोल दिया आप लोग, मुश्तक बोल दिए। लेकिन लिखने वाला, लिखना से लिखने वाली भी तो बन सकता है, तो लिखना से लिखने वाली अगर बना दिए तो लिखने वाली भी हो जाएगा ism e mushtaq। लिखना से लिखता है, लिखती है, तो ये सभी मुश्तक कहलाएंगे। लिखता है, लिखती है, लिखेगी, लिखेगा, ये सभी मुश्तक कहलाएंगे। दौड़ना से दौड़ने वाला बना दिए तो ये मुश्तक हो गया, लेकिन दौड़ना से दौड़ने वाली भी तो बना सकते हैं, तो दौड़ने वाली भी हो जाएगा मुश्तक। दौड़ती है, दौड़ेगी, दौड़ेगा, ठीक है, दौड़ती थी, ठीक है। पढ़ना से पढ़ने वाला, पढ़ने वाली, पढ़ेगी, पढ़ता है, पढ़ती थी, ये सभी मुश्तक कहलाएंगे। ठीक है, तो I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि ismejamid, ism e masdar और ism e mushtaq किसे कहते हैं। अब समझते हैं ज़रा जामिद को डीपली। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई ही कि जामिद वो इस्म होते हैं, वो नाम होते हैं जो अपने आप में मतलब एक लफ्ज़, मतलब नया लफ्ज़ अपने आप में एक ये नाम होते हैं, इस्म होते हैं, ना तो ये किसी दूसरे लफ्ज़ से बने होते हैं और ना ही इनसे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। जैसे कि दरख्त, घड़ी, दीवार वगैरह, ये अपने आप में एक लफ्ज़ है, एक इस्म है। तो इस तरह के इस्म को ismejamid कहते हैं। तो इसीलिए जामिद की दो किस्में होती हैं। जामिद की कितनी किस्में? दो किस्में, दो टाइप, याद रखिएगा। बनावट के लिहाज से इस्म की भले ही तीन किस्में हैं, जामिद, मसदर और मुश्तक, लेकिन जामिद की भी दो किस्में हैं।
पहला है ism e marfa और दूसरा है ism e nakra। जामिद की दो टाइप होती है, ism e marfa और ism e nakra। अब यहाँ पर समझिए कि ism e marfa किसे कहते हैं और ism e nakra किसे कहते हैं। ism e marfa को इंग्लिश में कहते हैं प्रॉपर नाउन। क्या कहते हैं? प्रॉपर नाउन। और हिंदी में कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा आप बोल सकते हैं। और इस, ism e marfa को प्रॉपर नाउन और हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा। ism e nakra को इंग्लिश में कहते हैं कॉमन नाउन। इंग्लिश में क्या कहा जाता है? कॉमन नाउन। और, आ, कहते हैं हिंदी में जातिवाचक संज्ञा ism e nakra को। समझिए, ism e marfa वह नाम है क्योंकि ये जामिद की दो किस्में हैं। जामिद अपने आप में एक लफ्ज़ होता है, ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बने होते और ना ही इनसे कोई दूसरा लफ्ज़ बनता है, ये याद रखिएगा ज़रूर, ठीक है। तो जामिद की दो किस्में हैं, ism e marfa और ism e nakra। तो ism e marfa वो इस्म है, वो नाम जो ख़ास व्यक्ति, ख़ास जगह या फिर ख़ास चीज़ को बताए, मतलब किसी ख़ास व्यक्ति, ख़ास चीज़ या फिर ख़ास जगह के नाम को कहते हैं हम लोग ism e marfa, प्रॉपर नाउन या फिर व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे कि शहर में बोलूँ तो शहर में सभी शहर आ जाएंगे, लेकिन शहर में अगर एक ख़ास स्पेशल शहर का नाम ले लूँ, पटना शहर, तो सभी शहर को छोड़ते हुए एक शहर पर ध्यान आ गया कि हाँ पटना शहर की मैं बात कर रही हूँ, तो पटना शहर क्या हो जाएगा? ism e marfa हो जाएगा। मतलब पटना एक ख़ास नाम हो गया। बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं यूट्यूब पे, लेकिन एक ख़ास चैनल का नाम मैं ले ली Gyapan Academy, तो Gyapan Academy ये जो ख़ास नाम है इसको बोलेंगे आप लोग ism e marfa, मतलब किसी भी चीज़ के ख़ास नाम को कहते हैं ism e marfa। लड़की में अगर मैं नाम ले ली जमीला, तो जमीला हो जाएगी ism e marfa। लड़का में नाम ले ली महमूद, तो महमूद हो जाएगा ism e marfa, ठीक है। ख़ास नाम को ism e marfa कहते हैं। अब बात करते हैं ism e nakra, ये आम नाम को कहते हैं, जैसे कि नाम इंग्लिश में नाम से ही क्लियर है, कॉमन, यानी कि कॉमन नाम को, आम नाम को कहते हैं ism e nakra, जिससे पूरी जाति का बोध हो। हिंदी में कहते हैं जातिवाचक संज्ञा, मतलब जिससे पूरी जाति का बोध हो। जैसे कि शहर, शहर में सभी शहर आ जाएंगे, शहर की पूरी जाति आ जाएगी। मैं शहर जा रही हूँ, मैं शहर जा रही हूँ, ये मैं आप लोगों को नहीं बताई कि कौन से शहर जा रही हूँ, बस बता रही हूँ कि मैं शहर जा रही हूँ। तो शहर में पूरी, मतलब सभी शहर आ जाएंगे, शहर की पूरी जाति आ जाएगी। तो ये जो शहर लफ्ज़ है ना, इसको बोलेंगे ism e nakra। लड़की, लड़की ने मेरी बहुत ही ज़्यादा इंसल्ट की, तो लड़की में सभी लड़कियाँ आ जाएंगी, कोई ख़ास लड़की की मैं नाम नहीं ले रही हूँ, तो लड़की, इससे पूरी जाति का बोध हो रहा है, ये एक आम नाम है, तो ism e nakra ये क्या हो जाएगा इसमें ल, ल, लड़की क्या हो जाएगी, ism e nakra हो जाएगी। लड़का, लड़का में सभी लड़का का पूरा जाति आ जाएगा, मैं खास लड़का का नाम नहीं ले रही हूँ, तो लड़का क्या हो जाएगा, ism e nakra हो जाएगा। यूट्यूब चैनल सिर्फ मैं बोल रही हूँ, तो यूट्यूब चैनल में सभी तरह के यूट्यूब चैनल आ जाएंगे, कोई ख़ास चैनल का नाम मैं नहीं ले रही हूँ, तो यूट्यूब चैनल हो जाएगा ism e nakra, ठीक है। तो ism e marfa और ism e nakra को I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, इसके अगले टॉपिक को अगले वीडियो में हम लोग समझेंगे। सबसे पहले आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे बताती हूँ क्या करना है। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
और हाँ, अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए नए आए हुए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।